हेलो हाय नमस्ते नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक कुमार आपके अपने यूट्यूब चैनल Baal study पे आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको कक्षा नौवीं अध्याय एक रसायन शास्त्र के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बतलाऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बतला दूं, यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में प्रथम प्रश्न है, ठोस, द्रव और गैस में अंतर स्पष्ट करें। इसका उत्तर होगा, उत्तर लिखने के लिए आपको इस तरह का एक कॉलम बनाना होगा। जिस तरह से मैंने बनाया है उसी तरह से आप अपने कॉपी में बना लीजिए। और कॉपी में जब ये कॉलम बना लीजिएगा तब आप एक तरफ ठोस लिखिए, एक तरफ द्रव लिखिए और एक तरफ गैस लिखिए। और उसके बाद करना आपको ये है कि ठोस में प्रथम नंबर लिखना है, ठोस की आकृति और आयतन निश्चित होती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों, ठोस की जो आकृति होती है वो भी निश्चित होती है और आयतन भी निश्चित होता है। आप मेरे पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद वो वीडियो भी देख लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तब आपको ये आसानी से समझ में आने लगेगा। द्रव में फर्स्ट नंबर लिखिए, द्रव की आकृति अनिश्चित परंतु आयतन निश्चित होती है। और गैस में फर्स्ट लिखिए, गैस की आकृति और आयतन अनिश्चित होती है। अब ठोस में सेकंड नंबर लिखिए, ठोस बहुत कम संपीड्य होती है। और द्रव में सेकंड नंबर लिखिए, द्रव ठोस की तुलना में अधिक संपीड्य होती है। और गैस में थर्ड नंबर लिखिए, गैस बहुत अधिक संपीड्य होती है। अब हम लोग थर्ड जाएंगे, ठोस का थर्ड नंबर लिखिए, ठोस का घनत्व उच्च होता है। और द्रव में थर्ड नंबर लिखिए, द्रव का घनत्व ठोस की तुलना में कम होता है। और गैस में थर्ड नंबर लिखिए, गैस का घनत्व सबसे कम होता है। अब ठोस में फोर्थ नंबर लिखिए, ठोस में कणों की ऊर्जा कम होती है। द्रव में फोर्थ नंबर लिखिए, द्रव में कणों की ऊर्जा ठोस की तुलना में उच्च होती है। अब गैस में फोर्थ नंबर लिखिए, गैस में कणों की ऊर्जा अति उच्च होती है। अब ठोस में फिफ्थ नंबर लिखिए, ठोस बहते नहीं है। और द्रव में फिफ्थ नंबर लिखिए, द्रव बहते हैं। और गैस में फिफ्थ नंबर लिखिए, गैस भी बहते हैं। एग्जाम्पल में बेंच, पानी और ऑक्सीजन, ये तीनों का तीन एग्जाम्पल है। आप अधिक भी लिख सकते हैं, चाहे एक भी लिख सकते हैं बस। अब हम लोग सेकेंड नंबर क्वेश्चन की ओर चलेंगे।
अब हम लोगों का सेकंड नंबर क्वेश्चन है, गैस के विशिष्ट गुणों का उल्लेख करें। इसका उत्तर आप लिखिए, गैस के विशिष्ट गुण निम्नलिखित है और इसमें फर्स्ट पॉइंट बना के लिखिए आकृति और आयतन, और उसके बाद इस तरह से एक डैश लगाइए जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है, इसी तरह से एक डैश लगाइए। उसके बाद लिखिए गैस की आकृति और आयतन अनिश्चित होते हैं। और सेकंड नंबर पॉइंट बनाइए घनत्व और डैश लगा के लिखिए ठोस एवं द्रवों की तुलना में गैस के घनत्व निम्न होते हैं। और थर्ड नंबर पॉइंट में लिखिए द्रवणांक और क्वथनांक, डैश लगा के लिखिए गैस के द्रवणांक और क्वथनांक ठोस और द्रव की तुलना में निम्न होती है, मतलब कम होती है। और फोर्थ नंबर लिखिए संपीड्यता, तो इसका डैश लगा के लिखिए गैसों की संपीड्यता बहुत अधिक होती है। और फिफ्थ नंबर पॉइंट लिखिए उष्मा और ठंड का प्रभाव, इसका उत्तर आप लिखिए, मतलब डैश लगा के लिखिए गर्म या ठंडा करने पर गैस को क्रमशः प्रसारित या संकुचित किया जा सकता है। और सिक्स नंबर लिखिए गैस का संघनन, इसमें लिखिए पदार्थ के गैसीय रूप का द्रव रूप में परिवर्तन गैस का संघनन कहलाता है। सेवेंथ नंबर पॉइंट बनाइए और लिखिए गैस का दाब, इसका उत्तर दीजिए गैस के कणों द्वारा बर्तन की दीवार के प्रति इकाई क्षेत्रफल पर आरोपित बल गैस का दाब कहलाता है। इस सेकेंड नंबर क्वेश्चन हम लोग का खत्म हुआ। अब हम लोग थर्ड नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों अब हम लोग का थर्ड नंबर क्वेश्चन है, क्या वायु को संपीड़ित किया जा सकता है, एक कार्यकलाप के साथ वर्णन करें। इसका उत्तर आप लिखिए, हाँ, गैस को संपीड़ित किया जा सकता है। दोस्तों आप यहाँ गैस और यहाँ वायु समझ के कंफ्यूज मत होइए, क्योंकि गैस को ही वायु कहते हैं, वायु को ही गैस कहते हैं। इसका उत्तर लिखिए, हाँ, गैस को संपीड़ित किया जा सकता है। क्रियाकलाप के लिए दस एम एल का एक सिरिंज ले, सिरिंज के मुंह को रबर के काग में घुसाकर बंद कर दें, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। आपके स्क्रीन पे जो चित्र अभी दिख रहा होगा उस तरह से रबर के मुंह को काग से बंद कर देना है, घुसाकर बंद कर दे जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। अब सिरिंज के पिस्टन को, सॉरी दोस्तों ये पिस्टन को होगा, ये गलती से लिखा गया है पिस्टन को, यहाँ पे पिस्टन को आप लिखिए, पिस्टन को बाहर निकाल ले ताकि संपूर्ण सिरिंज के अंदर वायु प्रवेश कर जाए। अब पिस्टन को पुनः सिरिंज में घुसा दें। जब अंदर वायु प्रवेश कर जाए तो अब हम लोग पिस्टन को पुनः सिरिंज में घुसा देंगे। ध्यान रहे कि पिस्टन में कोई रिसाव ना हो ना रहे, बल्कि वह वायुरुद्ध हो। इसके लिए आवश्यक हो तो पिस्टन के चारों तरफ वैसलीन लगा दे। ऐसा करने से सिरिंज के किनारों से होकर वायु का आवागमन पूर्णतः बंद हो जाएगा। अब पिस्टन को अंगूठे से दबाकर धीरे धीरे अंदर ले जाए। आप देखेंगे कि पिस्टन सिरिंज के अंदर सरकता जा रहा है, अर्थात सिरिंज के अंदर वायु का आयतन कम हो रहा है। इसका अर्थ हुआ कि वायु के संपीड्य होने के कारण उस पर दाब बनाने पर उसका आयतन कम होने लगता है। इससे पता चलता है कि वायु संपीड्य होती है। अब हम लोग फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। वाष्पन और क्वथन की व्याख्या करें, इनमें मुख्य अंतर क्या है। तो आप सबसे पहले वाष्पन लेंगे और यहाँ पे एक डैश देके उत्तर लिखेंगे। किसी द्रव्य का कमरे के ताप या द्रव्य के क्वथनांक के नीचे तापों पर वाष्प बनकर धीरे धीरे वायुमंडल में जाने की प्रक्रिया वाष्पन कहलाती है। यह वाष्पन का परिभाषा हो गया। अब हम लोग क्वथन का परिभाषा लिखते हैं। क्वथन लिख के डैश देंगे। जिस ताप पर द्रव उबलना प्रारंभ करता है क्वथन कहलाता है। अब फिर से हम लोग एक कॉलम बनाएंगे इसी तरह से, जैसा कि आपके स्क्रीन पे ब्लैक कलर वाला कॉलम है, और एक तरफ आप लिखेंगे वाष्पन और एक तरफ क्वथन। और वाष्पन में फर्स्ट लिखिएगा, मतलब पहला नंबर लिखिएगा, यह एक स्वतः होने वाली प्रक्रिया है जो सभी तापों पर होती रहती है। और क्वथन में फर्स्ट नंबर लिखिएगा, यह एक निश्चित ताप पर ही होता है जिसे द्रव का क्वथनांक कहते हैं। और सेकेंड नंबर लिखिए, वाष्पन में यह द्रव के सिर्फ ऊपरी सतह पर ही होता है, द्रव के भीतरी सतह पर नहीं। और सेकेंड नंबर लिखिए क्वथन में यह संपूर्ण द्रव में होता है जिसमें द्रव के भीतरी भागों से बुलबुले निकलने लगते हैं। थर्ड नंबर लिखिए वाष्पन में इसमें ठंडक उत्पन्न होती है और क्वथन में थर्ड नंबर लिखिए इसमें ठंडक उत्पन्न नहीं होती है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है हम लोगों का, वाष्पन को प्रभावित करने वाले कारणों का उल्लेख करें। अब वाष्पन को प्रभावित क्या क्या करता है दोस्तों, अब उल्लेख करना है कारण का। चलिए हम लोग करते हैं। करने से पहले मैं आपको अनुरोध करता हूँ, आपसे अनुरोध करता हूँ हाथ जोड़ के कि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर। इस क्वेश्चन का फर्स्ट पॉइंट बना के लिखिए द्रव की प्रकृति और डैश दे के लिखिए द्रव का क्वथनांक जितना ही कम रहता है उसका वाष्पन उतना ही तेजी से होता है। उदाहरण के लिए ईथर का क्वथनांक चौंतीस डिग्री सेल्सियस और जल का क्वथनांक सौ डिग्री सेल्सियस है। अतः जल की तुलना में ईथर अत्यधिक तेजी से वाष्प में परिवर्तित हो जाता है। और सेकेंड नंबर क्वेश्चन है द्रव का ताप। इसका पॉइंट बना के लिखिए, द्रव का ताप जितना ही अधिक होगा उतना ही तीव्रता से द्रव का वाष्पन होगा। इसका कारण यह है कि उच्च ताप पर द्रव के कणों का औसत वेग बढ़ जाता है, अतः द्रव की सतह वाले कणों का द्रव से निकल जाना आसान हो जाता है। और थर्ड नंबर लिखिए, द्रव का पृष्ठीय क्षेत्रफल जितना ही अधिक रहता है द्रव का वाष्पन उतना ही तेजी से होता है। और फोर्थ नंबर लिखिए, फोर्थ नंबर लिखिए वायु का वेग। इसमें डैश दे के लिखिए, हवादार स्थान पर जहां वायु का वेग अधिक रहता है द्रव का वाष्पन तेजी से उतना ही तेजी से होता है। ये दोस्तों से है, गलती से आ गया है सर, यहाँ पे से लिखिए आप लोग, तेजी से होता है। इसका कारण यह है कि द्रव के वाष्प के कणों वायु तेजी से बहा ले जाती है। और आर्द्रता लिखिए, एक आर्द्रता का पॉइंट लिखिए, वायु में उपस्थित जल वाष्प की मात्रा आर्द्रता कहलाती है। वाष्पन के वेग पर वायुमंडल की आर्द्रता का काफी प्रभाव पड़ता है। सिक्स नंबर लिखिए, एक कार्यकलाप का वर्णन करके बताइए कि द्रव के वाष्पन से ठंडक उत्पन्न होती है। जैसा कि आप लोग दोस्तों जानते हैं द्रव के वाष्पन से ठंडक उत्पन्न होती है और ये हमें बोल रहा है कार्यकलाप करके बतलाने के लिए। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन का सम्मान करते हुए इस क्वेश्चन का हम लोग उत्तर देते हैं। जल्दी से कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक। यह चैनल किसी और का नहीं बल्कि आपका है, आप जब चाहे इस चैनल पे आ सकते हैं। मैं आपको इस पर फ्री में कंटेंट उपलब्ध कराती रहता हूँ। इसका उत्तर लिखिए, वाष्पन की क्रिया द्रव के सतह पर होती है। सतह पर के द्रव के कण द्रव के भीतरी भाग से ऊष्मा ऊर्जा ग्रहण करके अत्यधिक ऊर्जा प्राप्त कर लेती है, जिससे यह गैस के रूप में वायु में चले जाते हैं। इससे द्रव का ताप कम हो जाता है और वह ठंडा हो जाता है। ये था एक छोटा सा पॉइंट। अब कार्यकलाप लिख के यहाँ पे लिखिए, एक मिट्टी की सुराही में जल भर ले तथा इसका ताप अंकित कर ले, मतलब मतलब एक फिक्स कर लेते हैं ताप को। अब सुराही का मुंह ढक्कन से बंद करके छोड़ दे। दो या तीन घंटे बाद सुराही के जल का ताप अंकित करें। आप पाएंगे कि जल का ताप पहले की अपेक्षा कम हो गया है, अर्थात सुराही का जल ठंडा हो गया है।
अब हम लोग व्याख्या लिख के डैश देंगे। व्याख्या मतलब कैसे हुआ, क्यों हुआ, किस लिए हुआ, सब कुछ हम लोग व्याख्या में डिस्कशन करते हैं। चलिए देखते हैं। व्याख्या लिख के आप डैश दे चुके हैं। उसके बाद लिखिए, मिट्टी की सुराही में अनेक छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिनसे होकर जल के कण सुराही के बाहरी सतह पर चले आते हैं। वाष्पन से यह कण जल वाष्प के रूप में वायु में चले जाते हैं। इन कणों के वाष्पन के लिए आवश्यक ऊष्मा सुराही के जल से प्राप्त होती है, जिससे सुराही का जल ठंडा हो जाता है। इस क्वेश्चन यह क्वेश्चन अब आप लोगों का समाप्त हुआ। आप आप लोग यह क्वेश्चन याद करके हमें सुना सकते हैं एक ईमेल आईडी की सहायता से, जो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, किसी कार्यकलाप का वर्णन करके बताएं कि काली वस्तु सफेद वस्तु की तुलना में ऊष्मा का अवशोषण अधिक करती है। तो इसका उत्तर लिखिए, ए और बी दो थर्मोमीटर लेते हैं, एक के बल्ब को सफेद कपड़े से और बी के बल्ब को काले रंग के कपड़े से ढक देते हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया। अभी मैं आपको एक चित्र दिखाने वाला हूँ। अब दोनों थर्मोमीटर को धूप में समान ताप पर रख देते हैं। पंद्रह से बीस मिनट के पश्चात दोनों थर्मोमीटर में पारे का स्तर देखने पर पता चलता है कि थर्मामीटर ए में पारे का स्तर ऊंचाई तक पहुंच गया है, जबकि थर्मामीटर बी में यह स्तर अधिक ऊंचाई तक पहुंच गया है। देखिए देखिए दोस्तों, ये जो है ये जो है ये सफेद कपड़ा है, ये काला कपड़ा है, ठीक ना। देखिए सफेद कपड़े वाला का टेम्परेचर कम रहा, लेकिन काले कपड़े वाला का टेम्परेचर हाई हो गया। क्यों? क्योंकि यह उष्मा अब क्यों हुआ वो हम लोग आगे देखेंगे, ठीक ना। चलिए हम लोग क्यों का आंसर आगे देखते हैं। लेकिन यह सफेद कपड़ा है, यह काला कपड़ा है, यह टेम्परेचर इसमें कम है, इसमें टेम्परेचर ज़्यादा हो गया, क्यों हुआ? सो चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं। यह पिक्चर आप अपने कॉपी में बना लीजिएगा सबसे नीचे। अर्थात थर्मामीटर ए में अंकित ताप कम और थर्मामीटर बी में अंकित ताप अधिक है। इससे स्पष्ट, यहाँ पे स्पष्ट है दोस्तों, ये और नहीं स्पष्ट होता है कि थर्मामीटर बी के बल्ब द्वारा ऊष्मा का अवशोषण अधिक एवं थर्मामीटर ए के बल्ब द्वारा ऊष्मा का अवशोषण कम हुआ है। अब व्याख्या, व्याख्या का मतलब मैंने बताया क्यों हुआ, किस हुआ, कैसे हुआ, सब कुछ इसमें हम लोग जानते हैं। आप जाने नहीं जाने कमेंट में जल्दी से बतला दीजिए, क्यों जाने नहीं जाने, कैसे जाने। ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है वो भी आप कमेंट में बतलाइए, जल्दी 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 बतलाइए। काली वस्तु व्याख्या में आप लोग लिखिए, काली वस्तुएं ऊष्मा का अवशोषण अधिक मात्रा में करती है। काली वस्तुओं के इसी गुण का उपयोग सौर कुकर के निर्माण में किया जाता है। यही कारण है कि गर्मी के दिनों में लोग सफ़ेद कपड़ों के पोशाक पहनना अधिक पसंद करते हैं, क्योंकि सफ़ेद पोशाक उष्मा का अवशोषण कम मात्रा में करते हैं। यह क्वेश्चन आप लोगों का समाप्त हुआ। अब हम लोग एक नंबर क्वेश्चन दे देखेंगे। उससे पहले आप जल्दी से मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, जल्दी से जा कीजिए कमेंट कैसा लग रहा है आपको ये वीडियो। अच्छा लग रहा है तो नाइस कीजिए और खराब लग रहा है तो वीडियो को कर दीजिए डिसलाइक जल्दी से जल्दी। एक नंबर क्वेश्चन देखिए, पदार्थ की प्लाज्मा अवस्था पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। इसका उत्तर लिखिए, वर्तमान के वैज्ञानिकों ने पदार्थ की एक नई अवस्था का आविष्कार किया है जिसे प्लाज्मा अवस्था कहते हैं। प्लाज्मा अवस्था में पदार्थ अत्यधिक आयनीकृत गैस के रूप में रहता है। इसमें पदार्थ के कण अति ऊर्जावान और अति उत्तेजित अवस्था में रहते हैं। प्लाज्मा अवस्था, यहाँ पे हम लोग पैराग्राफ छोड़ देंगे, जैसा यहाँ पे खत्म हुआ तो हम लोग यहाँ से आपका यहाँ खत्म हो जाएगा तो आप यहाँ से लिखना शुरू कर दीजिए, चाहे यहाँ से लिखना शुरू कर दीजिए, पैराग्राफ आपको यहाँ पे छोड़ देना है। उसके बाद पैराग्राफ छोड़ने के बाद लिखिए, प्लाज्मा अवस्था अब तक ज्ञात पदार्थों के तीन तीन अवस्थाओं ठोस, द्रव और गैसीय में किसी के साथ भी समानता नहीं रखती है, इसीलिए इसे पदार्थ की चतुर्थ अवस्था प्लाज्मा अवस्था कहते हैं। अब हम लोग नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित के लिए कारण बताएं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, मतलब नाइन्थ में दो क्वेश्चन दिया है और नाइन्थ का फर्स्ट क्वेश्चन है, बर्फ के टुकड़े को स्पर्श करने पर ठंडक अनुभूति क्यों होती है? क्यों होती है? क्यों होती है? क्यों होती है? चलिए जानते हैं, बर्फ के टुकड़े को स्पर्श करने पे ठंडक की अनुभूति क्यों होती है। मतलब कारण बतलाना मतलब क्यों होती है। आप यहाँ पे बस यही क्वेश्चन लिखिए, मैंने क्यों तो ऐसे आपको हंसाने के लिए थोड़ा बोल देता हूँ। अब इसका उत्तर लिखिए, बर्फ के टुकड़े को स्पर्श करने पर ठंडक की अनुभूति इसलिए होती है क्योंकि बर्फ वायु के संपर्क में आने से वाष्पित होता है, इसी कारण से हमें ठंडक की अनुभूति होती है। आप लोग जैसा कि दोस्तों दोस्तों लोग जानते हैं कि जब भी वाष्पन होता है उसमें से ठंडक उत्पन्न होता है और बर्फ वायु के संपर्क में आएगा तो उसका वाष्पन तो होगा ही ना, होगा, पक्का होगा। मेरे दोस्त लोग सब जानते हैं। कितना आप लोग ज्ञान है, कितना आप लोगों के पास ज्ञान है। मुझे ट्यूशन दीजिएगा, कितना फीस लीजिएगा, कमेंट में बतला दीजिए, ठीक ना। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मिट्टी के घड़ा या सुराही में रखा हुआ जल ठंडा हो जाता है। यह कारण इसका क्या है कि मिट्टी में जब मिट्टी के घड़े में आप लोग जब पानी जो होता है वो पिए, जरूर पिए होंगे। कितना आप लोग पानी पीते हैं, शाबाश मेरे दोस्तों, कम से कम दस लीटर पानी पिया कीजिए एक दिन में। मैं भी पी जाता हूँ, कितना, एक सौ लीटर, मजाक कर रहा हूँ, कहाँ पी पाऊंगा, ज़्यादा ज़्यादा तीन से चार लीटर पी लेता हूँ। आप कितना पीते हैं जल्दी से कमेंट कीजिए। इसका उत्तर लिखिए, मिट्टी की सुराही में अनेक छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिनसे होकर जल के कण सुराही के बाहरी सतह पर आ जाते हैं, आ जाती है।
जाता है, जाती है, अंतर समझिए दोस्तों। जाता पुल्लिंग के लिए, जाती है स्त्रीलिंग के लिए। ऐसी छोटी छोटी मिस्टेक नहीं कीजिएगा, नंबर कटेगा आप लोगों का। मैं काटूंगा, मैं ही कॉपी चेक करने वाला हूँ आप लोगों का, आपके घर पे कल आऊंगा। वाष्पन से ये कण जल वाष्प के रूप में वायु में चले जाते हैं। इन कणों का वाष्पन के लिए आवश्यक ऊष्मा सुराही के जल से प्राप्त होती है, जिससे दोस्तों यहाँ पे ये सुराही होगा, गलती से आ गया सुराही है, सुराही होगा। सुराही का जल ठंडा हो जाता है। आप लोग अब समझ गए ना क्यों होता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye bye, tata bye bye.